Welcome to my YouTube channel S S exam target. आज हम बात करने जा रहे हैं जो अभी न्यू सिलेबस चेंज हुआ है, जो एप्लीकेबल होगा Examination-2 2024 से। अब इसमें क्या है, कुछ चेंजेस किए गए हैं। हम अभी बात करेंगे सिर्फ कॉमर्शियल audit की। जो कॉमर्शियल audit में है उनके लिए कौन-कौन से पीसीज हैं और क्या-क्या चेंजेस उसमें हुए हैं। अब देखिए, अब ऐसा नहीं है कि ये 2024 से एप्लीकेबल होगा तो आपको इसके बारे में पता नहीं रखना है ना, क्योंकि आपको क्या अभी से उसके अकॉर्डिंग अपनी स्ट्रेटजी बनानी है कि किस पीसी को हमें अभी टारगेट करना है। अगर आप एक साथ नहीं करना चाह रहे हो तो किस पीसी को हमें टारगेट, टारगेट नहीं करना है। कॉमर्शियल audit के लिए कौन-कौन से पीसीज हैं और कौन से पीसी को किस पीसी में मर्ज किया हुआ है, आज हम इसकी पूरी डिटेल में बात करेंगे। और इससे पहले मैंने इसकी वीडियो एक डाली थी जिसमें मैं sorry to forget tell about that PC twelve performance audit. तो अगर किसी ने मेरी वो वीडियो देख रखी है तो आप डायरेक्ट जाके, अ, लास्ट का पार्ट मेरा देख सकते हैं, और जिसने नहीं देखी वो पूरी वीडियो देखिए। सबसे पहले हम बात करते हैं पीसी वन की। ये क्या है, पीसी वन हमारा जो पहले था सेम वही है, जिसमें क्या था लैंग्वेज स्किल्स वो देखते थे। अब इसमें क्या किया है, सिर्फ एक टॉपिक इसमें जो बढ़ा दिया गया है वो है क्या है, एसे, जो 20 से 25 नंबर इन्होंने बता रखा है कि 20 से 25 मार्क्स का आएगा। ये क्या है, ऐसे इन्होंने एक टॉपिक क्या है एक्स्ट्रा बढ़ा दिया गया है, नया टॉपिक। उसके बाद क्या है, पीसी टू। पीसी टू, अब पीसी टू में क्या था, पहले पीसी टू में क्या होता था, हमारा मैथ्स का पेपर होता था, जिसमें हमारा क्या है सैम्पलिंग स्टेटिस्टिक्स और क्या है मैथ्स के टॉपिक होते थे। लेकिन अब क्या कर दिया गया है, इसको, इसको कर दिया गया है गवर्नमेंट audit. गवर्नमेंट audit ये हमारा क्या है एक एक्स्ट्रा पीसी बढ़ गया है। मतलब जो पहले क्या था पीसी ट्वेंटी टू होता था, अब इसको क्या बना दिया गया है पीसी टू बना दिया गया है, क्योंकि पहले पीसी ट्वेंटी टू कॉमर्शियल audit वालों का नहीं था। अब इसमें क्या क्या है, क्या टॉपिक है, इसमें एक तो कॉन्स्टिट्यूशन है और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड है। इसमें ऑडिटिंग स्टैंडर्ड उन्होंने बताए हुए हैं कि कौन कौन से पढ़ने हैं, सारे नहीं पढ़ने, क्योंकि कुछ ऑडिटिंग स्टैंडर्ड क्या है दूसरे पीसी में। और क्या है इसमें audit audit प्रोसेस है और क्या है स्टेटिस्टिक्स है। अब आ, इसके बाद हमारा आता है पीसी थ्री। अब पीसी थ्री में इन्होंने क्या किया है, जो हमारा पहले क्या होता था एंड, IT practical होता था और आईटी थ्योरी होता था, पीसी थ्री और पीसी फोर, इन्होंने दोनों को ही मिक्स करके पीसी थ्री और पीसी फोर दोनों को मिक्स करके एक ही पीसी बना दिया पीसी थ्री। जो अब क्या है, इसमें हमारा प्रैक्टिकल भी होगा और थ्योरी पार्ट भी इसी में होगा। उसके बाद हमारा आता है पीसी एट।
अब पीसी एट में क्या है, इन्होंने पीसी फाइव और पीसी ट्वेल्व दोनों को मिक्स किया है और क्या बना दिया, पीसी एट बना दिया, जिसमें हमारा क्या है एफ आर एस आर है जो हमारे पीसी फाइव में होते थे, और basic principles of government, government के होते थे, बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ गवर्नमेंट के, एंड पीडब्ल्यू अकाउंट्स है, और क्या है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। इसमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड भी क्या किए गए, ऐड किए गए। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में क्या इंडियस हमारे है ना, सीपीडब्ल्यू ए कोड हो गया, और प्लस एक जो हमारा टॉपिक पहले नहीं था पीसी ट्वेल्व में, वो क्या था, रिसीप्ट एंड पेमेंट रूल। ये हमारा पीसी ट्वेल्व में नहीं था कॉमर्शियल audit वालों का, लेकिन अब क्या है, जब ये इसको पीसी एट बनाया गया है, पीसी फाइव और पीसी ट्वेल्व को ऐड किया गया है, तो इसमें रिसीप्ट एंड पेमेंट रूल भी ऐड कर दिया गया है। और हमारा वो आ, बाकी सारा क्या है सेम है, जी ए आर, जी एफ पी आर और डी एफ पी आर जो पहले पीसी ट्वेल्व में होता था वो इसमें भी होगा। लेकिन इसमें क्या है, इंडियस, इंडियस जो हमारा पहले किस में होता था, पीसी फिफ्टीन में होता था। पीसी फिफ्टीन में जो हमारा एडवांस अकाउंटिंग था उसमें इंडियस होता था। अब ये इंडियस किस में आ गया, इंडियस पीसी एट में आ गया। उन्होंने बताया हुआ है कौन कौन से इंडियस पढ़ने हैं, वो सारा हम जब पीसी वाइज स्टडी करेंगे तो हम एक बार गो थ्रू हो जाएंगे उससे। उसके बाद हमारा आता है पीसी टेन। अब पीसी टेन का क्या है, पीसी टेन हमारा पीसी फिफ्टीन जो था और पीसी ट्वेंटी दोनों को मिक्स करके पीसी टेन बनाया है, जिसमें एडवांस अकाउंटिंग और प्लस कॉस्टिंग है। अब देखो इसमें किया गया है, जो एडवांस अकाउंटिंग का हमारा पूरा पार्ट था पीसी फिफ्टीन का, वो पीसी फिफ्टीन का तो पूरा का पूरा पार्ट है ही है, है ना, लेकिन पीसी ट्वेंटी से इन्होंने केवल जो कॉस्टिंग वाला पार्ट था वो इसमें ऐड कर दिया। पीसी ट्वेंटी में पहले क्या थे, दो पार्ट थे, एक एक पार्ट था कॉस्टिंग का और एक था हमारा जो <clears throat> loss थे, है ना, जो क्या थे लॉस थे, वो सारे क्या थे दूसरे पार्ट में, जो भी एक्ट्स वगैरह थे वो दूसरे पार्ट में थे। तो इसका जो कॉस्टिंग वाला पार्ट है वो इन्होंने क्या किया, इसी में मर्ज कर दिया है, मतलब एडवांस अकाउंटिंग प्लस कॉस्टिंग ये इसमें आएगा हमारा पीसी टेन में आएगा। और इसका जो ये एक्ट्स वाला पार्ट है, एक्ट्स वाला पार्ट इन्होंने हटा के किसमें पहुंचा दिया है, पीसी ट्वेंटी में पहुंचा दिया है। अभी आगे बात करेंगे। उसके बाद आता है हमारा पीसी फोर्टीन। अब पीसी फोर्टीन में क्या है, इन्होंने एक ये नया, नया पीसी बनाया है ना, financial audit. Financial audit का क्या है, एक नया पीसी, पीसी फोर्टीन, जो कॉमर्शियल audit वालों को देना पड़ेगा, है ना, 2024 से।
अभी इसमें क्या क्या है, इसमें इन्होंने दे रखा है कि financial audit of state and union का, ऑटोनॉमस बॉडी का, और certification audit of external aided project. अगर कोई एक्सटर्नल एडेड प्रोजेक्ट मतलब एक्सटर्नल सहायता देके कोई प्रोजेक्ट अगर हो रहा है तो उसका भी क्या है सर्टिफिकेशन करना है। तो ये सारा सारे के सारे टॉपिक किस में आएंगे हमारे पीसी 14 में आएंगे। उसके बाद हमारा आता है पीसी 20। अब पीसी 20 हमारा किस किस का, किस किस को मिक्स करके बनाया गया है, पीसी 20 को और पीसी 26 को। पीसी 26 का जितना पार्ट है वो तो रहेगा ही रहेगा, और पीसी 20 का केवल जो हमारे कॉमर्शियल लॉज थे वो सारे इसी में आएंगे। कॉमर्शियल लॉ जो जितने भी हमारे एक्ट्स थे, कंपनीज एक्ट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी एक्ट हो गया है ना, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट हो गया, फेमा हो गया है ना, ये सारे के सारे क्या है आ, इसमें आ जाएंगे। पीसी तो इन्होंने क्या कर दिया, मतलब पेपर तो इन्होंने कम कर दिए, लेकिन क्या है सिलेबस बढ़ा दिया, मतलब दो दो पीसी को मिक्स करके क्या है बढ़ा दिया है, सिलेबस बहुत ज़्यादा हो गया है। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा आता है PC 12, performance audit and compliance audit. ये क्या था, पहले पीसी 26 में था हमारा performance audit and compliance audit, और क्या था फाइनेंशियल अटेस्ट audit मैनुअल। तो फाइनेंशियल अटेस्ट audit मैनुअल का तो यहाँ से सीधा सीधा ये फाइनेंशियल audit का ये पूरा टॉपिक यहाँ पे लेके आ गए एक पीसी में, और बचे हुए जो दो टॉपिक थे हमारे performance audit and compliance audit, इनका इन्होंने पीसी 12 में इसको लेके आ गए, जिसमें परफॉर्मेंस audit गाइडलाइंस और कंप्लायंस audit गाइडलाइंस तो होगी होगी, उसके साथ साथ I S S A I भी होगा और C A G manual of standing orders होंगे, है ना। अभी इसके क्या हम डिटेल में बात करेंगे, जब भी हम पीसी वाइज स्टडी करेंगे तो हम क्या इसकी पूरी डिटेल में बात करेंगे। तो अब हम ओवरव्यू अगर हम देखें तो पहले हमारे पीसी 9 पीसी होते थे, अब हमारे पीसी कितने हो गए, 8 पीसी हो गए, जो 4 पीसी हमारे ग्रुप 1 में हो गए, यहाँ से ऊपर जो है ये ग्रुप 1 में हो गए, और ये पीसी हमारे ग्रुप 2 में हो गए। ये ग्रुप 1 के पीसी हो गए और ये हमारे सारे आ, किसके हो गए, ग्रुप 2 के हो गए। तो अब जैसा कि क्या है सिलेबस बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया है, तो मैं तो यही कहूँगा कि ट्राई कीजिए कि आप 2024 तक जाओ ना, उससे पहले ही आप क्या करो सारे पीसीज क्लियर कर लो। तो अपना बेस्ट देके उससे पहले ही अगर क्लियर कर लो तो बहुत अच्छा है। बाकी देखेंगे, ऐसा नहीं है कि हाँ वो भी इम्पॉसिबल होगा, इम्पॉसिबल कुछ नहीं होता, सब कुछ आप पे डिपेंड करता है। आप अगर इम्पॉसिबल सोचोगे तो इम्पॉसिबल है, आप अगर पॉसिबल सोचोगे तो पॉसिबल है। हम वो भी इजीली करेंगे अगर जब आएगा तो। उससे पहले क्यों वेट करना उसका, उससे पहले हमें क्या है सारे ट्राई करना है कि पहले से पहले हमारे सारे के सारे पीसीस निकल जाए। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो हमारी यहीं पे फिनिश होती है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you very much.